अभी Team India Australia के साथ 5 मैचों की जो T20I series खेल रही है, उसके लिए Team India की जब स्क्वाड का ऐलान किया गया था तब sanju samson को स्क्वाड में शामिल नहीं किया गया था। उनके सिलेक्शन पर काफ़ी ज़्यादा सवाल उठाए जा रहे हैं क्योंकि काफ़ी सारे सीनियर खिलाड़ी को आराम दिया गया इस सीरीज़ के लिए। रोहित शर्मा, विराट कोहली, केएल राहुल, हार्दिक पांड्या इंजर्ड है, तो इन सब की गैर मौजूदगी में सूर्य कुमार यादव को कप्तान बनाया गया, लेकिन sanju samson को स्क्वाड में शामिल तक नहीं किया गया। इसके बाद काफ़ी सारे जो फैंस हैं sanju samson के, वो सोशल मीडिया पर बीसीसीआई को क्रिटिसाइज़ करने लग गए। यहाँ तक कि तिरुवनंतपुरम के जो लोकसभा सांसद है shashi tharoor, वो भी sanju samson का साथ दे रहे थे। उन्होंने तो ये कहा कि sanju samson को कप्तान होना चाहिए था क्योंकि उनके पास एक्सपीरियंस है, आईपीएल में राजस्थान रॉयल्स की जो है कप्तानी करते हैं, तो कप्तानी का एक्सपीरियंस है sanju samson के पास। ऐसे में कप्तान तो छोड़ो, आपने उनको टीम में जगह भी नहीं दी। इसके बाद सारे फैंस sanju samson को काफ़ी अनलकी क्रिकेटर भी बोलने लग गए कि काफ़ी अनलकी है, टीम के अच्छा प्रदर्शन दिखाते हैं लेकिन फिर भी टीम में उन्हें जगह नहीं दी जाती। लेकिन यहाँ पे sanju samson का मानना ऐसा नहीं है। आपको बताएं, sanju samson ने अपने ना सिलेक्शन होने पर बयान दिया और उन्होंने ये कहा कि हर कोई मुझे अनलकी कहता रहता है, मैं नहीं मानता कि मैं अनलकी हूँ। उन्होंने एक यूट्यूब चैनल पर बात करते हुए यहाँ पे कहा कि लोग मुझे सबसे अनलकी क्रिकेटर कहते हैं, लेकिन मैं अनलकी नहीं हूँ। लेकिन मैं वर्तमान में जहाँ तक पहुँचा हूँ यह उससे कहीं अधिक है जो मैंने सोचा था। sanju samson अपने आप को अनलकी क्रिकेटर नहीं मानते। जैसे कि आप देख सकते हैं, उन्होंने अपने बयान में ये कहा कि उन्होंने सोचा भी नहीं था कि अपने करियर में वो यहाँ तक भी आ पाएंगे, टीम इंडिया के डेब्यू भी कर पाएंगे, लेकिन अपने करियर में वो यहाँ तक भी आ पाए, ये भी उनके लिए बहुत बड़ी बात है। तो अनलकी तो वो अपने आप को बिल्कुल भी नहीं मानते। आपको बताएं, 2015 में टीम इंडिया के लिए जो है डेब्यू किया था sanju samson ने जिम्बाब्वे के खिलाफ, लेकिन उसके बाद अगला मैच खेलने का मौका उन्हें 2020 में श्रीलंका के खिलाफ मिला था और 2021 में उन्होंने ओडीआई में डेब्यू किया था टीम इंडिया के लिए और उसके बाद से उनके ओडीआई में जो स्टार्ट थे वो काफ़ी अच्छे थे। ऐसा माना जा रहा था वर्ल्ड कप से पहले कि ओडीआई वर्ल्ड कप में sanju samson को शायद से शामिल जरूर किया जाएगा, उनके सिलेक्शन में बातचीत जरूर होगी। लेकिन जब ओडीआई वर्ल्ड कप के लिए स्क्वाड आई तब sanju samson की जगह सूर्य कुमार यादव को जो है यहाँ पे मौका दिया गया। लेकिन जो सूर्य के स्टार्ट से ओडीआई में वो संजू के मुताबिक काफ़ी ही ज़्यादा ख़राब थे ओडीआई में, लेकिन फिर भी यहाँ पे सूर्य को मौका दिया गया। फिर लगा कि ऑस्ट्रेलिया के साथ जो सीरीज़ हो रही है यहाँ पे sanju samson को मौका दिया जाएगा T20I के लिए, लेकिन अब यहाँ भी उन्हें सेलेक्ट नहीं किया गया। देखने वाली बात है कि ओडीआई वर्ल्ड कप से तो sanju samson को बाहर कर दिया, लेकिन क्या अगले साल होने वाले T20 world cup में sanju samson को जगह मिलती है या वहाँ से भी उन्हें साइडलाइन कर दिया जाता है? आपका इस बारे में क्या कहना है मुझे फटाफट से कमेंट जरूर बताइए। अगर toofan sports इसको लाइक, कमेंट और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा।